Hello friend, welcome to my channel. मैं आप लोगों के मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ दो पीसी के दो पीसी के साथ हम कैसे नेटवर्क कम्युनिकेशन कर सकते हैं विदाउट एनी Router और switches. तो चलिए देखते हैं। तो ये मेरा पीसी है और दूसरा एक लैपटॉप है। दोनों पीसी के साथ हमने एक स्ट्रेट केबल के थ्रू कनेक्टेड किया है। तो इसमें कोई Router और switches कनेक्टेड नहीं है, दोनों पीसी के लैन पोर्ट में ही कनेक्टेड है, बीच में कोई switches और Router है ही नहीं। तो चलिए देखते हैं कैसे हम कॉन्फ़िगर कर कैसे हम कॉन्फ़िगर किया है। तो फिलहाल ये मेरा नेटवर्क है, इधर देखिए ये टर्न ऑफ दिखा रहा है, network discover is turn off. तो इसको हम ओके करके connect टू नेटवर्क के ऊपर क्लिक करेंगे। सॉरी, connect टू नेटवर्क नहीं, open network and sharing centre में ऊपर क्लिक करेंगे। तो फिलहाल दिखा रहा है not connected, इसलिए ये दिखा रहा है क्योंकि इधर कुछ Router है नहीं, तो इधर आईपी असाइन नहीं हो रहा है। तो इससे दोनों नेटवर्क दोनों पीसी के बीच कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, दोनों पीसी के अंदर हम मैनुअली आईपी एड्रेस डालेंगे। तो आईपी एड्रेस डालने के लिए आपको नेटवर्क के ऊपर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाना है, फिर चेंज एडाप्टर सेटिंग्स के ऊपर हम क्लिक करेंगे। ये देखिए दो केबल कनेक्टेड है नहीं, अभी मैं केबल connect कर रहा हूँ। अभी देखिए ये अनआइडेंटिफाइड नेटवर्क दिखा रहा है, इसलिए दिखा रहा है इसके अंदर कोई भी आईपी असाइन नहीं हुआ है इसलिए। तो फिलहाल मैं इसके ऊपर आईपी असाइन करूँगा। इसके लिए आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद प्रॉपर्टीज़ में हम जाएंगे, T C P I P V four में क्लिक करेंगे। तो फिलहाल मैं आईपी डाल रहा हूँ one nine two one six eight dot one dot कोई भी आईपी हम डालते हैं, इधर फोर डालते हैं।
और इधर जो डिफ़ॉल्ट गेटवे होगा वो दूसरे वाला पीसी का जो आईपी एड्रेस है वही हम इधर डालेंगे। तो ये one ninety two one sixty eight one, दूसरा आईपी हम दूसरे पीसी में हम आईपी डालेंगे टू डालेंगे, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल मैं इसको ओके कर रहा हूँ, अभी मैं ओके करता हूँ, ये आइडेंटिफाई दिखा रहा है। तो चलिए दूसरे पीसी में हम ले जाते हैं आपको। ये मेरा दूसरा पीसी है, तो इस वाले पीसी में हमने नेटवर्क का आईपी नहीं डाला है, इसलिए इधर भी अनआइडेंटिफाई नेटवर्क दिखा रहा है। तो आईपी डालने के लिए इसके ऊपर हम प्रॉपर्टीज़ करेंगे, आईपी फोर में हम क्लिक करेंगे। इधर जो आईपी है ये हम चेंज करके पहले पीसी में जो आईपी डाला था उस टाइप का आईपी हम इधर डालेंगे, वन सिक्सटी एट वन डॉट, इधर तो हम one ninety two one sixty eight one dot इधर हम दो डालेंगे। और इधर जो I P default gateway I P होगा ये पहला वाला पीसी का आईपी होगा, one ninety two dot one sixty eight dot one dot क्या डाला था, फोर डाला था हमने, तो फोर डाल के हम ओके करेंगे अभी, ठीक है। अभी ये आइडेंटिफाई नेटवर्क दिखा रहा है, ठीक है। अभी देखिए ये वाला पीसी में तो नेटवर्क चला आया है, पहला पीसी में हम चलाए हैं। अभी देखिए ये वाला पीसी में हमारा नेटवर्क भी कम्युनिकेट हो चुका है। तो हम अभी जाएंगे अपना नेटवर्क शेयरिंग में, टर्न ऑन हम करेंगे, इधर करके येस करेंगे। अभी देखिए एक पीसी तो चला आया, ये वाला पीसी नहीं आया है, ये दूसरा पीसी है। मेरा जो सेकंड पीसी है इसका उसका नाम है ये, तो पहला पीसी का नाम ये वाला मेरा डेस्कटॉप नेम है, तो वो इधर ही दिखाएगा। तो फिलहाल अभी वो वाला पीसी नहीं आ रहा है, इसके लिए थोड़ा सेटिंग्स करना पड़ेगा। अभी हम विंडोज़ लोगो और आर प्रेस करेंगे, इधर लिखेंगे S E R V I C E S dot M S C, ठीक है। तो इधर हम पहले जाएंगे F for function discovery provider host, ये वाला हम मैनुअल है, ये वाला हम ऑटोमेटिक करेंगे, अप्लाई करेंगे, ओके करेंगे। उसके बाद हम जाएंगे दूसरा वाला function discovery resource publication properties, ठीक है। ये स्टॉप है, इसको हम मैनुअली करके स्टार्ट करते हैं।
अप्लाई करेंगे, ओके करेंगे। सॉरी, चला आया दूसरा पीसी। नहीं आते तो ये दोनों सेटिंग्स करने के बाद नहीं आते तो और एक सेटिंग्स है आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। दोबारा सर्विस में जाइए, एस प्रेस करेंगे, S S D P S S D P discovery, इसके ऊपर हम राइट क्लिक करेंगे। ये मैनुअल है, इसको हम ऑटोमेटिक करेंगे, ओके करेंगे। और और एक है वो है U U P N D P device host, इसके ऊपर हम ऑटोमेटिक क्लिक करेंगे, स्टार्ट करेंगे, अप्लाई एंड ओके करेंगे। ये चार सर्विस सेटिंग्स आप चेंज करोगे तो अपना नेटवर्क का जो पीसी डिस्कवर है वो चला आएगा। ये देखिए मेरा दूसरा पीसी, ठीक है, ये मेरा पहला पीसी। ये दोनों पीसी कम्युनिकेशन के लिए कोई भी Router, कोई भी switches नहीं हमने यूज किया है, सिर्फ की सिर्फ एक स्ट्रेट केबल हमने यूज किया है, ठीक है। तो इसके ऊपर ये दोनों पीसी कनेक्टेड है network sharing के लिए, ठीक है। कोई इंटरनेट शेयर नहीं कर रहे हैं हम, ये ओनली फॉर नेटवर्क के लिए ही ये हम आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। वीडियो शायद अच्छा लगा होगा तो ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक ठोक दीजिएगा। Thank you.